हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग, जय हिंद, जय भारत। कैसे हैं दोस्तों आप लोग, क्या, क्या हाल चाल है? मैं रंजित तिवारी Bihar Adda247 के प्लेटफॉर्म से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों ये जो क्लासेस हमारी प्रतिदिन चल रही है 12 से 1, फॉर्म फिलअप कल से चालू हो चुका है। आरपीएफ की, एसआई और कांस्टेबल दोनों की 15 अप्रैल से 14 मई तक फॉर्म फिलअप भरे जाएंगे। मैंने एक वीडियो के माध्यम से आप लोगों को ये भी बता दिया स्टेप बाय स्टेप आप कैसे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये जो क्लासेस चल रही है, जो 50 मार्क्स का आपका GK GS with science है, ये दोनों 50 दोनों सब्जेक्ट जो होगा जिसमें Current Affairs, स्टैटिक GK है ना, ट्रेडिशनल जीएस और Science, सारे ये 50 मार्क्स के होंगे। 35 मार्क्स के आपके रीजनिंग, 35 मार्क्स के आपके मैथ होंगे। तो ये 120 मार्क्स पे कमांड करने के लिए आप Bihar Adda के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पे रीजनिंग, मैथ और GK GS तीनों की क्लासेस हो रही है। GK GS और Science की क्लासेस मैं ले रहा हूँ आपके साथ। तो चलिए यहाँ से लेकर चलते हैं क्लासेस को आगे। कैसे हैं आप लोग? पहले ये जो है, जो क्लासेस से पहले एक लाइन जो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ये पूरी तरह वश में किया हुआ मन हमारा सबसे अच्छा मित्र होता है, लेकिन ये अनियंत्रित हो जाए तो सबसे बड़ा शत्रु भी हो जाता है। और ये पंक्तियां श्रीमद् भागवत गीता से ली गई है। भागवत गीता जीवन जीने की शैली सिखाता है हमें बहुत बेहतरीन तरीके से। आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो आपका मन ही आपको या तो खुशी दिलाता है या तो व्यथित कर देता है। मन अनियंत्रित हो तो आपको परेशान कर सकता है और नियंत्रित हो तो आपको रास्ता दिखा सकता है। तो चलिए दोस्तों, सभी लोगों का स्वागत है और हम लोग पहले सवाल की ओर चलते हैं। Adda247 का ऐप आप लोग डाउनलोड अगर कर लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है। इसके सारे फीचर्स के फायदे आप उठा सकते हैं। Current affair, job alerts, daily basis पे quiz, subject wise quiz, magazines, power capsules, notes, articles, सारे कुछ आपको यहाँ पर अवेलेबल मिलेंगे। अगला जो है पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन प्रतापगढ़ की लड़ाई में छत्रपति शिवाजी के द्वारा मारा गया था? पहला सवाल, इतिहास के सवालों के साथ पहला सवाल, जल्दी बताएंगे। इतिहास के सवाल में यह पहला सवाल है कि कौन जो है शिवाजी ने किसे मार गिराया था? बाघ नख, जो हाथों में नख पहनकर है ना अतड़ी पचौनी निकाल लिया था, गले मिलने के बहाने बुलाया गया था किसके द्वारा? तो अफजल खान के द्वारा। और ये जो है उनका प्लान था कि शिवाजी को निपटा दिया जाएगा। कद काठी में काफी बड़े थे, काफी बड़ा था वो कद काठी में शिवाजी से, तो उसे लगा कि भाई, लेकिन शेर कद काठी का मोहताज नहीं होता है, कद काठी का मोहताज नहीं होता है। अफजल खां को वहीं पे उसके पेट में हाथ लगाया, हाथ में हथियार थे। हालांकि ये दोनों के बीच तय हुआ था कि बिना हथियार के ही मिलेंगे, अब बिना हथियार के मिलेंगे। और अफजल खान जो अपनी पुराने काम, जितनी धोखा पूरे लोगों, कई लोगों को दे चुका था, इससे अवगत थे शिवाजी।
अतः वो निहत्थे तो गए नहीं, और निहत्थे नहीं गए, हथियार भी उन्हें नहीं दिखा, लेकिन हाथों में जो अपने हथियार पहने हुए थे, आपने इसकी कहानी सुने होंगे। जी बिल्कुल, दीपक मनोरंजन सिंह जी, क्या है क्या है क्या है, तो यही है अफजल खान। चलिए अगला सवाल, लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? Who preside over the joint session of Lok Sabha and Rajya Sabha? बिल्कुल, सभी लोग एक बार लाइक और शेयर कर देना। देखिए, पहली बात तो कुछ चीजें जान लीजिए कि लोकसभा और राज्यसभा के बारे में। बात यह है कि हमारी जो विधायिका है, लेजिस्लेटिव है, जिसे पार्लियामेंट के नाम से हम लोग जानते हैं, ठीक है, वो तीन स्तंभ है इसमें। एक है प्रेसिडेंट, दूसरा राज्यसभा और तीसरा है लोकसभा। ठीक है, तो कोई भी कानून बनाना हो, संसद क्या करती है? कानून बनाना इसका काम है, बिल पास करना, बिल पास करके कानून बनती है, है ना, एक्ट में कन्वर्ट होता है। तो कोई भी अगर बिल बनाना है, बिल्कुल है ना, कोई भी बिल बनाना है दोस्तों, तो राज्यसभा या लोकसभा कहीं पे भी वो बिल पहले लाया जा सकता है। अगर दोनों जगह पास हो जाए, दोनों जगह पास हो जाए तो प्रेसिडेंट के पास जाएगा, ये साइन करेंगे और साइन करने के बाद वो विधेयक जो है ना बन जाएगा। लेकिन अगर विवाद हो जाए, है ना, दो तीन मामले ऐसे हैं जहां पे संयुक्त बैठक नहीं हो सकती है, जैसे संविधान संशोधन हो गया, मनी बिल हो गया, ये सारे में नहीं हो सकता। लेकिन बाकी सामान्य बिल में तो क्या किया जा सकता है कि एक साथ जो है बैठक करेंगे दोनों, संयुक्त बैठक। संयुक्त बैठक बुलाने का काम कौन करता है? राष्ट्रपति बुलाएगा। राष्ट्रपति आहूत कर, मतलब कि आह्वान करेगा और उसकी अध्यक्षता जो करेगा, अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर साहब करते हैं। कौन करते हैं? अध्यक्षता लोकसभा के स्पीकर करते हैं। अब जान लीजिए कि भैया संयुक्त सत्र ये वाला जो सेशन का प्रावधान कहां से लिया गया हमारे संविधान में, तो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है और आर्टिकल नंबर 108 में है ये, 108 में जब विवाद होते रहे दोनों में, सहमति ना बन पाए तो ऐसे कंडीशन में जो है यहाँ पे किया जाता है। अब जो है लोकसभा के स्पीकर क्या करेंगे, उसकी अध्यक्षता करेंगे। तो दो तीन फैक्ट, आर्टिकल 108, ऑस्ट्रेलिया, अध्यक्षता और कौन बुलाएगा, ये चार टर्म जरूर याद रखिएगा, क्वेश्चन यहीं से बनेंगे। अगला सवाल ले लीजिए। अगला सवाल क्या है? बिल्कुल, हम्म, तो अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा दंत उत्तक है? इसमें से उत्तक क्या होता है भैया, टिश्यू क्या होता है? टिश्यू क्या है, व्हाट इज टिश्यू? Science के भी सवाल आपके यहीं पे आएंगे। टिश्यू क्या होता है? तो tissue group of cell, Group of cell, tissue is a group of cell, है ना, same functioning group of cell. तो पूछा जा रहा है कि दांत का उत्तक कौन है सबसे बड़ा इसमें, दंत उत्तक। यहां पर दिखाया जा रहा है आपको, सबसे ऊपर देखिए इनेमल है, है ना, उसके अंदर जो है डेंटिन है, है ना, जिंजीवा, जिंजीवा है, ये मसल्स जो दिख रहा है आपको, पल्प है, है ना, ये क्राउन है ऊपर में, सबसे ऊपर क्राउन, ये दिस इज कॉल्ड नेक और दिस इज कॉल्ड रूट। जब दांत उखाड़ा जाता है तो पूरे रूट से उखड़ जाता है। और ये जॉ बोन, जॉ बोन में धंसा हुआ रहता है, वो हमारे जॉ बोन में धंसा धंसा हुआ रहता है। तो अब बताइए कि सबसे बड़ा दंत उत्तक कौन होगा इसमें से? तो सबसे बड़ा दंत उत्तक आपका होगा, जैसा कि डेंटिन की बात किया जा रहा है, dentin is the right answer, not root, dentin is the right answer. Dentin जो है दंत वल्क जो है ना आपका डेंट, यहां पर जो है बिल्कुल डेंटिन, अच्छा dentin, dentin A is the option, A में है, है ना, ए में है डेंटिन, ये सबसे बड़ा दंत उत्तक के रूप में जाना जाएगा। अगला सवाल ले लीजिए, क्या है? निम्नलिखित राष्ट्रवादी नेताओं में से कौन देशबंधु के नाम से जाना जाता है? देशबंधु के नाम से इनमें कौन जाना जाता है? दादा भाई नौरोजी, चितरंजन दास, आशुतोष मुखर्जी, मदन मोहन मालवीय। जल्दी से बताएंगे यहाँ पे, है ना, बी एन सी ऑप्शन नहीं। निम्नलिखित राष्ट्रवादी नेताओं में देशबंधु के नाम से, मतलब कि से उपनाम से संबोधित किसे किया जाता है? उपाधि दिया गया है देशबंधु। गुड आफ्टरनून संदीप, जल्दी से बताइए। तो यह देशबंधु के नाम से देशबंधु चितरंजन दास के नाम से जाना जाता है, देशबंधु चितरंजन दास। और दादा भाई नौरोजी को बोला जाता है grand old man of India. रास्ते को अवतार इन्होंने ही लिखा है और इन्होंने ही जो है ना पर कैपिटा इनकम निकाल कर दिया था सबसे पहले, जो कि बीस रुपया था भारतीयों का। तो ये तो चितरंजन दास जी के साथ क्या लगता है? तो देशबंधु, है ना, देशबंधु इन्हीं के साथ लगता है। लोकनायक एक शब्द, हाँ नाम में भी बिल्कुल, लोकनायक किनके साथ लगता है जल्दी बताइए। लोकनायक शब्द बताइए किनके साथ लगता है, तब तक अगला सवाल पे आते हैं। राष्ट्रीय हीरा संस्थान कहाँ है, जल्दी से बताएंगे। अच्छा क्वेश्चन यह भी बहुत सभी नेताओं के जो उपनाम होंगे उसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा, वो उपनाम से भी सवाल आते हैं। हम पिछले जो है कई बार क्वेश्चन जो करवाए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, उसमें आप साफ देख सकते हैं, साफ देखने को मिल सकता है। राष्ट्रीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? सूरत में है, वापी में है, वडोदरा में है या गांधीनगर में है? कहाँ पे है जल्दी से बताएंगे दोस्तों। सर इसका पीडीएफ कहां पर है? Bihar Adda twenty four seven official Telegram channel पे मिल जाएगा, उसमें डाल दूंगा क्लास के बाद।
अमिताभ बच्चन लोकनायक बोल रहे हैं। भाई ये क्या कर रहे हैं, ऐसा क्यों बोल रहे हैं? ठीक है, देखिए राष्ट्रीय राष्ट्रीय हीरा संस्थान है ना, है ना, नेशनल डायमंड इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? तो सूरत। कहाँ पे है भैया सूरत? तो गुजरात में है, गुजरात में है। सूरत तराशने की जो है ना अनुसंधान संस्थान भी है। और यहाँ पर देख लीजिए बोला क्या गया है, सूरत गुजरात में है, मुंबई से दो किलोमीटर की दूरी पर है। भारतीय हीरा संस्थान भारत सरकार के सीमा शुल्क विभाग का एक अधिकृत जांच करता है। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन, पिदुरुत पिदुरुत लागला की सबसे ऊंची चोटी है। पूछा जा रहा है पिदुरुत लागला कहां की सबसे ऊंची चोटी है, बताइए। क्वेश्चन पढ़िए और क्वेश्चन का जवाब दीजिए। ठीक है, जेपी के नाम से आप सुने होंगे ना, जयप्रकाश नारायण। चलिए वो, चलिए तो ये कौन है भैया? सबसे ऊंची चोटी भूटान, श्रीलंका, म्यांमार या नेपाल? तो ये सबसे ऊंची चोटी श्रीलंका की है। ठीक है, श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी जो है, पर्वत ऊंची चोटी जो है, जैसे हमारा हमारे यहाँ केटू है, कंचनजंगा है, है ना, नेपाल में एवरेस्ट है, यहाँ पे श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी पिदुरुत लागला है। कहाँ की है? तो श्रीलंका की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ले लीजिए। किस स्तंभ शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियां दर्ज है जिसे उसकी विजय के लिए भारत का नेपोलियन कहा जाता है? किसमें कहा गया है? फास्ट करूं, ओके बिल्कुल, पीडीएफ मिल जाएगा, मिल जाएगा इसका। समुद्रगुप्त की उपलब्धियां कहां लिखी गई है? उसकी विजय के लिए भारत का नेपोलियन भी कहा गया। लौह स्तंभ, सूर्य स्तंभ, विजय स्तंभ, इलाहाबाद स्तंभ, कहां पे कहा गया है बताइए जल्दी से। तो कहां पे कहा गया है बताइए? तो ये जो है इलाहाबाद के स्तंभ में जो है इनके बारे में बताया गया है। हाँ जी, ठीक है जी, इलाहाबाद के स्तंभ में भारत का नेपोलियन किसे कहा गया है? तो समुद्रगुप्त के बारे को कहा गया है। जैसे विजय अभियान समुद्रगुप्त सम, नेपोलियन चलाया था, उसी प्रकार यहाँ का दोनों का तुलना किया गया है। ठीक है, भारत के नेपोलियन के रूप में। अगला सवाल ले लीजिए। बैंकिंग विनिमय अधिनियम 1934 के तहत 1935 में रिजर्व बैंक की स्थापना रुपए की पूंजी के साथ किए गए थे। कितने रुपए की पूंजी के साथ किए गए थे? The Reserve Bank was established in 1935 under the Banking Regulation Act 1934 with a capital of rupees. कितने रुपीज की कैपिटल के साथ आरबीआई की स्थापना किया गया था?
जल्दी से बताएंगे यहाँ पे। तो आरबीआई की स्थापना पांच करोड़ रुपए की साथी, और इसमें जो है ना प्राइवेट शेयर होल्डर भी थे, ध्यान रखिएगा। हुआ क्या था, बैंकिंग अधिनियम जो है ना आरबीआई एक्ट 1934 के तहत किया गया था इसमें, और ये आरबीआई बिल का प्रेजेंट किया गया था, है ना, रिजर्व बैंक है ना ऑफ इंडिया बिल जो प्रेजेंट किया गया था वो कब 1933 में 1933 में प्रेजेंट किया गया था, 1934 में पास हो गया और फर्स्ट अप्रैल फर्स्ट अप्रैल 1935 में कोलकाता में जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना भी किया। ठीक है, तो यही बात यहां पर दोस्तों इसकी बात है। और दूसरी बात, इसके बाद 1949 में आता है banking regulation act, banking regulation act 1949 आता है। इसके तहत जो है आरबीआई को क्या किया गया था, नेशनलाइज किया गया था, नेशनलाइज किया गया था। और जो है ना रॉयल कमीशन, रॉयल कमीशन के रिकमेंडेशन पे आरबीआई का गठन किया गया था, जो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था बाद में उसको शामिल कर लिया गया था। देख लीजिए, है ना, पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है सेंट्रल बैंक के रूप में काम करता था, बाद में जो है है ना इस कमीशन के द्वारा किया गया। रॉयल कमीशन का एक और नाम था, वो नाम आपको बताना है, जल्दी बताइए। निम्नलिखित में से कौन सी नोबेल गैस अचेत शून्य करने के लिए उपयोग की जाती है, बेहोश करने के लिए उपयोग में लाई जाती है, बताइए। जेनॉन, आर्गन, नियॉन, हीलियम, कौन सी गैस है ना निशब्द अचेत करने के काम में आता है, जल्दी बताएंगे। तो ये कौन सी कमीशन थी, तो सॉरी <coughs> कौन सा गैस है, तो जेनॉन, जेनॉन गैस जो है शून्य करने का काम आता है, मतलब बेहोश करने के लिए काम आता है, इसमें ध्यान रखिएगा, है ना, ये इसका यूज किया जाता है जनरली। अगला सवाल, निम्न में से किस द्वीप पर भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है? एक सक्रिय ज्वालामुखी बांका डिस्ट्रिक्ट से संगीता, स्वागत है आप लोगों का। चलिए तो जल्दी से बताएंगे किस द्वीप पर भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी स्थित है? तो भारत का सक्रिय ज्वालामुखी दक्षिणी द्वीप, बैरन द्वीप, स्मिथ द्वीप, बेले द्वीप। तो बैरन द्वीप अंडमान निकोबार के ग्रुप में, अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है उस समूह में एक बैरन द्वीप आपको देखने के लिए मिलेगा। क्या मिलेगा? तो बैरन द्वीप आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे नॉर्थ में ही है। वो जो है एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है जहां संभावना है कि कभी भी ज्वालामुखी विस्फोट हो सकता है। अगले सवाल की ओर चले। प्राचीन भारत में महाजनपदों के शासकों ने अपने क्षेत्र में डैश से भाग नामक कर एकत्र करता था। भाग नामक, जय श्री राम मनोरंजन सिंह जी।
मनोरंजन बिहार पटना, बहुत बढ़िया भाई, जल्दी से बताएंगे। तो यहां पर भाग नामक कर किससे लिया जाता था? महाजनपद के शासक अपने क्षेत्र के महाजनपद होते थे ना, सोलह महाजनपद के बारे में आप पढ़े होंगे, अंगुत्तर निकाय में उसकी चर्चा की गई है, बौद्ध धर्म के अंगुत्तर निकाय में, और जैन ग्रंथों में भी किया गया उसकी चर्चा। आप लोग एक बार लाइक और शेयर कर देना दोस्तों, आप लोगों के लिए ही ये क्लासेस लाई गई है और ये क्लासेस में आपको परीक्षा तक आरपीएफ की जब तक आपकी एग्जाम नहीं हो जाती है तब तक ये बैचेज चलेगी, ये क्लासेस चलेगी और हर दिन प्रैक्टिस करेंगे। Science और मैथ दोनों के क्वेश्चन होंगे, है ना। बच्चे बहुत ज़्यादा Science में ध्यान दे देते हैं तो इधर वाला गड़बड़ा जाता है, इधर पे ध्यान देते हैं तो Science गड़बड़ा जाता है, ठीक है। और पचास क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे उसमें मान के चलिए कि पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन करीब करीब पंद्रह सत्रह क्वेश्चन Science के पूछेंगे और पैंतीस क्वेश्चन के एवरेज मान के चलिए कि जीएस से पूछेंगे। तो बैलेंस करके चलना बहुत जरूरी है। तो ये क्या है, तो यहाँ पर किसान से उसके फसल का जितना उत्पादन करते हैं उसका कुछ भाग लिया जाता था, वो डिपेंड करता था, वो सभी जगह एक समान नहीं था, है ना। जहां उपजाऊ भूमि है वहां थोड़ा ज्यादा लिया जाता था, जहां उपजाऊ भूमि नहीं है वहां थोड़ा सा कम लिया जाता था। इस प्रकार का वेरिएशन देखने को मिलेगा। तो किसानों से भाग लिया जाता था, ठीक है। और किससे लिया जा सकता है बताइए, और किससे? चरवाहा से क्या लेगा, है ना, शिल्प से, शिल्पकार से क्या लेगा भैया, उस सबसे तो टैक्स ले सकता है। शिकारी और संग्रहकर्ता से क्या लेगा, वो सबसे कुछ नहीं ले सकता। अगला, तो प्राचीन भारत में महाजनपदों के शासकों ने अपने क्षेत्र के किसानों से भाग नामक कर वसूल किया। आमतौर पर फसल कर उपज का एक बटे छह होता था आमतौर पर, लेकिन ये थोड़ा सा वेरिएशन भी है कहीं कहीं अलग अलग भी, ठीक है ना, उपजाऊ उपजाऊपन देखकर, फसल की उपजाऊपन देखकर। अगला सवाल है, ओडिशा में जोगाड़ जोगाड़ जौगढ़ में कौन सा ऐतिहासिक स्थल मिला है, है ना। Which historical site is located in Jaugada Orissa. Math और रीजनिंग क्लास नहीं चल रही है अभी, एक दो रोज नहीं चल रही है, बस उसके बाद चालू हो जाएगी। सर छुट्टी पे गए हैं थोड़ा, है ना, आ जाएंगे कल परसों में हो सकता आ जाएंगे। टाइम कब चलेगा, टाइम कब चलेगा मतलब मेरा क्लास बारह से एक होता है, ठीक है, देख लीजिए। तो जौगढ़ जो है कौन सा ऐतिहासिक स्थल स्थित है, जौगढ़ जो है कौन सा ऐतिहासिक स्थल है, तो अशोक के शिलालेख यहाँ पे मिले हैं। किसके? तो अशोक के शिलालेख मिले हैं जौगढ़ से, ठीक है। अगला सवाल ले लेते हैं, क्या है अगला सवाल? तो अगला सवाल क्या है आपका, अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू और बाकी के आठ कांग्रेसी नेताओं ने किस वर्ष भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार किया था? जल्दी बताइए। उन्नीस सौ पच्चीस, पचास, अट्ठाईस, तीस, बताइए।
किस वर्ष भारतीय संविधान का प्रारूप तैयार किया था? देखिए, सबसे पहले जो है ना, भारतीय संविधान बनना तो ऐसे 1946 में कैबिनेट मिशन के रिकमेंडेशन पे चालू हुआ, लेकिन उससे पहले भी कई प्रयास किए गए हैं। तो मोतीलाल नेहरू जो है इरविन के पास अपने संविधान लेकर के बोले कि हम संविधान बना लेंगे, जब संविधान हम अपना खुद से बनाएंगे। देखिए 50 वाला ऑप्शन तो ऐसे भी कंफ्यूजन में भी गलती नहीं होना चाहिए, भारत आजाद होने के बाद थोड़े बनेगा। अगर जो 1928 की बात किया गया, मोतीलाल नेहरू जी है ना अपने सदस्यों के साथ, अपने टीम के साथ इरविन के पास गए कि भैया हमें आज़ादी चाहिए और दूसरी बात है कि हम अपने संविधान के तहत काम करेंगे, हम संविधान बना लेंगे। तो एक सादा पेपर देकर उसको बोला लो बना लो संविधान। इरविन जो है मजाक उड़ा दिया उसका, एक सादा पेपर दिया मजाक उड़ा दिया, लो बना के दिखाओ कैसे बनाओगे संविधान। तो सोच लीजिए कितने हम लोगों को कमजोर समझते थे वो लोग। अगला, निम्नलिखित में से कौन संरक्षी बल की विशेषताएं हैं? संरक्षी बल की विशेषता कौन है इसमें से? बिल्कुल संरक्षित बल का मतलब conservative force, energy is dis dissipated as the thermal energy, the work done by it it in a circular path is not zero, the work done by it depend on the path, the work done by it it is fully recoverable. संरक्षी बल की विशेषता क्या है? ऊर्जा तापीय ऊर्जा के रूप में क्षय हो जाती है, इसके द्वारा गोल पथ पर किया गया कार्य शून्य नहीं है, इसके द्वारा किया गया कार्य पथ पर निर्भर करता है, इसके द्वारा किया गया कार्य पूरी तरह से पुनर्प्राप्ति योग्य है। संरक्षी बल का मतलब होता है कंजर्व, बोला जाता है ना कंजर्वेटिव फोर्स का मतलब कि काम करने के बाद फिर से पुनर्प्राप्ति किया जा सकता है उसको, ठीक है। तो इसमें तापीय ऊर्जा का रूप में क्षय हो जाए, क्षय हो जाएगा तो फिर संरक्षित बल कैसे कहलाएगा? पहली बात तो ये। दूसरी बात है कि गोल पथ पर किया गया कार्य शून्य नहीं होता है बोल रहे। देखिए भाई, है ना, अगर मान लेते ये संरच ये सर्कुलर पथ है, कोई वस्तु यहां से घूमना चालू किया फिर यहां पर आ गया यहाँ पे, तो कार्य का मतलब क्या होता है? वर्क कैसे निकालेंगे? कितना बल लगाया गया और कितनी दूरी तय हुआ। तय दूरी जो हो गया जीरो, दूरी हो गया तो फिर कार्य भी जीरो, ठीक है ना। तो अब कार्य भी जीरो, तो ये वाला तो ऐसे भी गलत हो गया ये वाला, है ना। देखिए इसके द्वारा किया गया कार्य पथ पर निर्भर नहीं करता है, बिल्कुल करता है, पथ पे बहुत निर्भर करता है। किया गया कार्य पूरी तरह से पुनर्प्राप्ति योग्य है, यही बात यहां पर कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए ये मतलब D is the right answer, ठीक है। अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक प्रतिक्रियाशील धातु है? कौन सी धातु सबसे अधिक प्रतिक्रियाशील है? Which of the following metal is the most reactive metal? ये जितने मेटल दिए हुए हैं, कॉपर हो गया, कैल्शियम हो गया, आयरन हो गया, जिंक हो गया, इसमें सबसे ज्यादा रिएक्टिव प्रक्रियाशील कौन सा है मेटल?
देख लीजिए। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा प्रक्रियाशील आपको पता होगा कि भैया कौन है, तो आपका, अच्छा यहाँ पर देख लीजिए इस क्रम में मोस्ट रिएक्टिव की बात कॉपर, कैल्शियम, आयरन और जिंक, इसमें सबसे प्रक्रिया लिस्ट रिएक्टिव यहाँ नीचे की ओर और मोस्ट रिएक्टिव ऊपर की ओर। तो सबसे ज्यादा क्रियाशील अगर बोलिएगा तो पोटेशियम है, है ना। पोटेशियम के बाद अगर दूसरा नाम आएगा तो सोडियम आ जाएगा, और ये देखिए तीसरे नाम में कौन है, कैल्शियम है। तो पोटेशियम और सोडियम तो यहाँ ऑप्शन में है नहीं, और तीसरे नंबर का कैल्शियम है, तो तब तो यही हो जाएगा भैया, बी कैल्शियम सबसे ज्यादा रिएक्टिव हो जाएगा। उसके बाद चौथे नंबर में आ जाएगा मैग्नीशियम, चौथे पांचवें नंबर में एल्यूमिनियम, फिर कार्बन, ठीक है, कार्बन तो ऐसे भी धातु भी नहीं है इसलिए इसको दूसरे कलर से दिखाया गया है, ठीक है। तो ये है टॉप फाइव जो मेटालिक है और साथ ही साथ जो है ना रिएक्टिव है, मोस्ट रिएक्टिव। और जो है उसके बाद है zinc, iron, tin, lead, copper, silver, gold, platinum. सबसे कम रिएक्टिव में प्लेटिनम होता है, प्लेटिनम से थोड़ा सा ज्यादा गोल्ड भी नॉन रिएक्टिव ही माना जाता है। देखते हैं गोल्ड में सोने का जो भी आभूषण होते हैं उसमें किसी तरह का जंग वगैरह कुछ लगता है? नहीं लगता है। चांदी में कोई जंग लगता है? नहीं, रिएक्शन ही नहीं करता हवा के साथ, पानी के साथ, किसी के साथ, है ना। और कॉपर भी इसी प्रकार, कॉपर में भी देखिए जल्दी क्षरण नहीं होता है। तो सबसे ज्यादा तेजी से reaction potassium, sodium, calcium, magnesium, फिर एल्युमिनियम। तो ये है। अगला सवाल ले लीजिए, शिशु मृत्यु दर उस वर्ष, उस विशेष वर्ष में पैदा हुए एक हजार जीवित बच्चों के अनुपात के रूप में डैश वर्ष की आयु से पहले मरने वाले बच्चों की संख्या को इंगित करता है। छह महीने, तीन महीने, एक वर्ष, तीन साल। जल्दी से बताएंगे। भागलपुर से है, वाह क्या बात है। हेलो जी, हेलो, हाँ सिंह जी हेलो। चलिए जल्दी बताइए यहाँ पर जवाब कि क्या बोला जाता है, M M I M R और एम एम आर क्या होता है? I am R का मतलब होता है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, शिशु मृत्यु दर, और एम एम आर का मतलब होता है मदर मोर्टेलिटी रेट। समझ रहे हैं? तो प्रत्येक एक हजार जो जन्म होता है बच्चों का, उसमें कितने बच्चे जो पांच साल की आयु के पहले मृत्यु हो जाती है उसे कहते हैं I am R. क्या कहते हैं? I am R. और एम एम आर प्रति एक लाख, एक लाख डिलीवरी पे, एक लाख महिला डिलीवरी दी, उसमें कितनी महिलाओं की मृत्यु हो जाती है उसको कहते हैं I M R, sorry M M R, mother mortality rate. ठीक है, तो ये जो है कितना होता है, कितने साल?
देख लीजिए, शिशु मृत्यु दर उसे पांच साल भी बोला जाता है, लेकिन बिल्कुल नवजात इन्फेंट की बात करते हैं अगर, तो इन्फेंट की अगर बात किया जाए तो क्या हो जाएगा कि एक वर्ष के अंतर, एक वर्ष के अंदर नवजात, इसमें नवजात की बात आ जाएगी। और शिशु मृत्यु दर की बात जब आएगी तो पांच साल की बात आएगी, ध्यान रखिएगा, पांच साल से अंदर। अगला, महात्मा गांधी के द्वारा सत्याग्रह आंदोलन का आयोजन निम्न में से किस क्रम में किया गया था? सत्याग्रह आंदोलन जो चला था महात्मा गांधी जी के द्वारा, किस क्रम में चलाया गया था? Dandi march, Rowlatt act, Champaran Kheda, Dandi march, Champaran, Rowlatt, Kheda, Champaran Kheda, Rowlatt, Dandi march, Champaran Kheda, Dandi march, Rowlatt. देख लीजिए कौन सा क्रम बताइए। देखिए, पहली बात तो गांधी जी के द्वारा जो भी आंदोलन किया गया था भारत की भूमि पे, तो उसमें सबसे पहले आए थे तो राजकुमार शुक्ल के द्वारा बुलाए जाने के बाद सबसे पहले कहां गए थे? चंपारण में गए थे, है ना। थ्री मंथ नहीं होता है भाई राजपूत जी, ठीक है। देखिए, सबसे पहले जो कहां गए थे? चंपारण में गए थे। तो चंपारण में जो गए थे, चंपारण में, तो ये चंपारण वाला तो खैर सही है, बाकी ये दोनों तो ऐसे ही काट देना चाहिए था आपको। अब इसमें देखिएगा, चंपारण के बाद अहमदाबाद गए थे, तो अहमदाबाद तो ऑप्शन ए में नहीं है। चलिए, तो तीसरे नंबर पे खेड़ा गए थे, तो खेड़ा यहां तक है, यहां तक सही है, ये भी दोनों सही है। अब अगला है रॉलेट और डांडी, और डांडी और रॉलेट। तो रॉलेट एक्ट 1919 में, 1919 में आया था, तो ये तीसरा पहले ये आया। डांडी मार्च 1930 में आया था, तो ये चौथा। तो C should be the right answer, C should be the right answer. Kheda 1918, Rowlatt 1919, Dandi 1930। ठीक है, ठीक है। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रदान करता है जो देवनागरी लिपि में हिंदी संघ का आधिकारिक भाषा है? बताइए। भारत संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रदान करता है कि देवनागरी लिपि में हिंदी संघ की आधिकारिक भाषा है? कौन से आर्टिकल में बताया गया है कि आधिकारिक भाषा के रूप में हम हिंदी को स्वीकार करते हैं? तीन सौ तिरालीस, चौवालीस और उसमें एक दो तीन, थ्री फोर्टी थ्री है ना, थ्री फोर्टी थ्री में बोला गया है Hindi will be the official language, है ना, राजकीय आधिकारिक भाषा के रूप में बात किया गया है। कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है, चाहे बहुत लोग ऐसे ही पूछता है कि भाई राष्ट्रीय भाषा कौन सी है, तो एक बात समझ लीजिएगा, राष्ट्रीय भाषा कोई भी नहीं है भारत में, राष्ट्रीय भाषा का दर्जा किसी को प्राप्त नहीं है। क्यों नहीं प्राप्त है? क्योंकि भारत विविधता का देश है। नॉर्थ इंडिया को छोड़कर बाकी किसी भारत के साउथ में अगर चले जाए तो वहां पे हिंदी कोई समझता ही नहीं है, बोलता ही नहीं है। इसका मतलब क्या, उनको राष्ट्रीय भाषा बोल के उन पे थोप दिया जाए, ये सही नहीं होगा। ठीक है, हम बोलते हैं ना, अब बहुत बड़ी संख्या में मान लेते हैं साउथ वाले बोलेंगे तो हम पे थोप देंगे तो चलेगा? बिल्कुल नहीं चलेगा। तो ये इस हिसाब से आप देख लीजिए कि नहीं है। तो अगला सवाल ले लेते हैं, क्या है अगला सवाल? अगला सवाल क्या है? कार्य के लिए राष्ट्रीय खाद्य कार्यक्रम शुरुआत, कार्यक्रम की शुरुआत भारत के किस राज्य में की गई थी, किस वर्ष में की गई थी? सॉरी बताइए, दो हजार उन्नीस सौ इक्यानवे, दो हजार दो, दो हजार चार। कार्य के लिए राष्ट्रीय खाद्य कार्यक्रम शुरुआत भारत में किस वर्ष की गई थी? तो ये किया गया था 2004 में। कब किया गया था? तो 2004। 2004 is the right answer. 2004 is the right answer. 2004 से जो चालू किया गया था राष्ट्रीय खाद्य कार्यक्रम की शुरुआत कब से? तो 2004 से शुरू की गई थी। ठीक है, अगला सवाल, निम्न में से कौन सबसे बड़ा ज्ञात नक्षत्र नक्षत्र है? बताइए, निम्न में से कौन सबसे बड़ा ज्ञात नक्षत्र है? हाइड्रा, डोराडो, एंटीला, क्रक्स। नक्षत्र समझ रहे हैं, कॉन्स्टेलेशन समझ रहे हैं, वो ताराओं का एक समूह होता है, स्टार का एक ग्रुप होता है, स्टार का एक ग्रुप होता है, है ना, अलग अलग मतलब कि पैटर्न में होते हैं नक्षत्र। तो वो क्या बोला जा रहा है, कौन सबसे बड़ा नक्षत्र है? हाइड्रा, डोराडो, एंटीला, क्रक्स। तो सबसे बड़ा जो है हाइड्रा, सबसे बड़ा क्या है? तो हाइड्रा जो होगा वो सबसे बड़ा नक्षत्र के रूप में जाना जाता है, है ना, हमारे सोलर सिस्टम में। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक पाणिनि के द्वारा लिखी गई थी? रघुवंशम, अष्टाध्यायी, मनुस्मृति, कथा सरित सागर। जल्दी से बताएंगे, बताइए यहां पर पाणिनि के द्वारा क्या लिखा गया था? रघुवंशम किसके द्वारा लिखा गया था? पाणिनि के द्वारा क्या लिखा गया था? कथा सरित सागर किसके द्वारा लिखा गया था? ये सारे क्वेश्चन आ सकते हैं।
जल्दी बताएंगे। देखिए ये तो सिंपल है, काफी बार आया हुआ है। कथा सरित सागर जो है ये सोमदेव के द्वारा लिखा गया है, कश्मीर के एक शासक के पुत्र थे, है ना। इन्होंने मतलब कि कहा जा सकता है कि ब्राह्मण राम के पुत्र थे, है ना, संकलन करता कथा सरित सागर के सोमदेव। मनुस्मृति तो मनुस्मृति अष्टाध्यायी पाणिनि के द्वारा, और रघुवंशम तो सभी लोगों को पता है, ये बहुत पुराना है, कालिदास। तो ये सारे आप लोगों को याद होने चाहिए, यहां से सवाल आने की संभावना है। अगला सवाल ले लेते हैं, क्या है? रक्त में कुछ कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण रक्त का थक्का बनता है, उसे क्या कहते हैं? बताइए, रक्त में थक्का कैसे बनता है? मनुस्मृति नहीं, बताइए। रक्त में थक्का लिम्फोसाइट, एरिथ्रोसाइट, चोंड्रोसाइट, प्लेटलेट्स। तो रक्त में थक्का बनवाने वाला जो हमारा एलिमेंट है, तत्व है, वो क्या है? तो वो है प्लेटलेट्स। क्या है भैया? तो प्लेटलेट्स है, है ना। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, यही तीन ब्लड कार्पसल्स है हमारे ब्लड में मुख्यतः, जिसमें प्लेटलेट्स क्या करता है? क्लोटिंग में हेल्प करता है। और आरबीसी के कारण, आरबीसी के हीमोग्लोबिन के कारण रेड ब्लड होते हैं, रेड कलर होते हैं, और इसी में हीमोग्लोबिन है जो ऑक्सीजन का क्या करता है? ट्रांसपोर्टेशन करता है। डब्ल्यूबीसी क्या करता है? हमें इम्यूनिटी प्रदान करता है। क्या करता है? तो इम्यूनिटी प्रोवाइड कराने का काम करता है, इम्यूनिटी। ठीक है, अगला सवाल ले लीजिए। प्लेटलेट्स छोटी रक्त कोशिकाएं होती है जो रक्त स्राव को रोकने के लिए शरीर के थक्के बनाने में, शरीर में ब्लड के थक्के बनाते हैं। अगला सवाल क्या हो जाता है? क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा भारत का प्रसिद्ध जो जीवाश्म स्थल है जहां पर एक पूर्ण डायनासोर का कंकाल पाया गया है? बताइए, भारत में कौन सा एक स्थल है जहां एक डायनासोर का कंकाल मिला है, जीवाश्म मिला है? तो कौन सा हो सकता है? महेंद्रगढ़ छत्तीसगढ़, हथनोरा मध्य प्रदेश, बदाम महाराष्ट्र, जंस्कर घाटी। जल्द से बताएंगे। तो ये दोस्तों महाराष्ट्र में मिला है। कहाँ मिला है? महाराष्ट्र में। और जो है महाराष्ट्र में क्या मिला है पूछा जाएगा तो डायनासोर का, महाराष्ट्र का बदाम जगह जो है महाराष्ट्र में डायनासोर का मिला है। किसका? तो डायनासोर का, है ना। उसके बाद नर्मदा घाटी में मिला है, इंसानी कंकाल मिला है नर्मदा घाटी में। अगले सवाल को ले लेते हैं, क्या है अगला सवाल? मणिपुर के किस महाराजा ने भारत सरकार के साथ विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था? मणिपुर के किस राजा ने महारा किस महाराजा ने भारत सरकार के साथ जो है विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया था? वर्तमान में जो मणिपुर है हमारे साथ, उसके कौन थे राजा जो विलय पत्र पे हस्ताक्षर किए थे?
तो ये कौन थे भाई? तो ये थे आपके बोध चंद्र सिंह। कौन थे? तो बोध चंद्र सिंह। कौन थे? तो Bodh Chandra Singh is the right answer, जो विलय पत्र पर क्या किया था? हस्ताक्षर किया था। अगला सवाल, निम्नलिखित में से किस शासक ने अपनी प्रजा और अधिकारियों को अपने संदेश पत्थर की सतहों पर खुदवा कर दिए? है ना, बताइए, पत्थर की सतह पर खुदाई कराकर लिखवाए हैं किसने? अशोक, चंद्रगुप्त प्रथम, बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य। किसके समय में शिलालेख की परंपरा तेजी से चालू हुई थी? तो शिलालेख की परंपरा जो है अशोक के समय में चालू हुई थी। संदेश जो है अपने प्रजाजन को पत्थरों पे खुदवा कर दिया गया, बड़े बड़े रॉक है ना, चौदह है ना लार्ज रॉक एडिक्ट है और बहुत सारे छोटे छोटे भी है। चलिए अगला सवाल ले लेते हैं। जड़त्व किसके समानुपातिक है? जड़त्व जो है inertia is proportional to, inertia is proportional to, inertia किसके प्रोपोर्शनल है? जड़त्व ज्यादा कब होगा? जब मास ज्यादा होगा तो जड़त्व ज्यादा होगा, मास कम होगा तो जड़त्व कम होगा। ठीक है, अगला सवाल, भारत में बैंकिंग प्रणाली के संदर्भ में एनईएफटी का पूरा रूप क्या है? एनईएफटी का फुल फॉर्म क्या होता है? एनईएफटी का फुल फॉर्म क्या होता है? National equity finance transaction, national equity finance transaction, equity, अच्छा ये दोनों पहला एक ही हो गया। National electronic finance transfer, national electronic fund transfer, क्या होना चाहिए? तो ये होगा क्या आपका? बिल्कुल, तो ये होगा भाई साहब D should be the right answer, national electronic fund transfer, है ना, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर होगा ये, D should be the right answer. अगला सवाल ले लेते हैं, क्या है अगला सवाल? अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है दोस्तों कि इनमें से कौन सी नदी समुद्र में नहीं मिलती है? कौन सी नदी समुद्र में नहीं मिलती है? गंगा, महानदी, लूनी और गोदावरी। जल्दी बताएँगे कौन सी समुद्र में नहीं मिलने वाली नदी है? तो समुद्र में नहीं मिलने वाली एकमात्र नदी है लूनी नदी, जो है ना रन ऑफ कच्छ में लुप्त हो जाती है। गंगा, महानदी ये सब जो है ना और गोदावरी ये सभी बे ऑफ बंगाल में जाकर मिल जाती है। कहाँ पे? तो बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। लूनी लुप्त हो जाती है कहाँ पे? रन ऑफ कच्छ, कच्छ है ना, कच्छ के रन में। अगला सवाल को लेते हैं। डेंड्राइट और अक्षतंतु किस कोशिका का भाग होता है? Dendrite and axons are the part of which cell? Which cell का, किस, कौन से सेल का पार्ट होता है डेंड्राइट और जो है अक्षतंतु? तो ये होते हैं भाई, किसके पार्ट होते हैं देख लीजिए। Nerve, nephron, white blood cells, RBC. तो ये तंत्रिका कोशिकाओं का, बिल्कुल तंत्रिका कोशिकाओं का जो है पार्ट होता है डेंड्राइट और जो है अक्षतंतु। A is the right answer, nerve is the right answer. अगला सवाल ले लेते हैं। भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत में संघ और राज्य लोक सेवा आयोग के कर्तव्यों को, कर्तव्य और कार्य को निर्धारित करता है? बताइए। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत में संघ और राज्य लोक सेवा आयोग के कर्तव्यों का, कर्तव्य और कार्य को निर्धारित करता है? तो अनुच्छेद 220, अनुच्छेद 212, अनुच्छेद दो सौ, तीन सौ आठ, अनुच्छेद 316। कौन सा? यहां पर आंसर थोड़ा गलत दिया हुआ है, है ना? A should be the right answer. अनुच्छेद 312 इज द राइट आंसर। अगला सवाल क्या है? भारहीनता कब प्रतीत होती है? गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति, जब गुरुत्वाकर्षण घटता है, निर्वात की स्थिति, इनमें से कोई नहीं। बताइए, भारहीनता कब होती है? गुरुत्वाकर्षण जब शून्य हो जाए, जहां गुरुत्वाकर्षण शून्य हो जाए वहां पे भारहीनता प्रतीत होती है। बिल्कुल 312 इज द राइट आंसर. ठीक है, बिल्कुल A is the right answer. तो चलिए दोस्तों, आज 35 क्वेश्चन हम लोग लगभग लगभग देख लिए हैं। अगर मैं बोल रहा हूं आप लोगों को, अगर आप आरपीएफ एएलपी टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हैं और एक शेड्यूल्ड तरीके से करना चाहते हैं जिसमें तीनों सब्जेक्ट आपको चाह रहे हैं कि भैया हमें अगले जब भी एग्जाम हो उससे पहले सिलसिलेवार ढंग से हम पढ़ ले एक बार, तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि आपको एक जो मैं बैच बता रहा हूं वहां पे सारे सब्जेक्ट जो जो आपके, जैसे अड्डा 24/7 सर्च करेंगे उसमें सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। यहाँ पर जो है अड्डा 24/7 अड्डा क्लिक कीजिए, यहाँ पर आ जाएगा अड्डा 24/7 ऑल कोर्सेस। ऑल कोर्सेस को क्लिक करेंगे, ऑल कोर्सेस को जैसे क्लिक करते हैं उसमें देख लीजिए यहाँ पर बैंकिंग है, एसएससी है, सारा कुछ है, रेलवे है, सारा कुछ है, है ना। देख लीजिए यहाँ पे ठीक है, जैसे यहाँ पर आप इसमें आ जाते हैं, एसएससी में आ जाते हैं, तो एसएससी में भी सारे कोर्सेस आपको मिलेंगे। यहाँ पर सेंट्रल एसएसटी है ना, Jharkhand high court, SSC GD, SSC MTS, SSC section है ना, NVS non teaching, SSC CGL, SSC CHSL, SSC Mahapack, foundation batch, ये सारे आपको यहाँ पर Bihar police SI constable, stenography skill, SSC exam book kit, ये सारे आपको यहाँ पर देखने के लिए दोस्तों आपको मिल जाएंगे। समझ रहे हैं? यहाँ पर रेलवे में आ जाइएगा आप, एसएससी में रेलवे में आ जाइएगा यहाँ पे, तो railway Mahapack, RPF, railway group D, RRB technician, RRB NTPC, RRB LP. आप महापैक में अगर जाते हैं तो महापैक में सारा चीज, अगर एक से ज्यादा चीजों की तैयारी कर रहे हैं तो आप इसको ले सकते हैं, जिसमें आपका ALP technician, RPF constable SI, RRB NTPC, group D, जो कुछ भी होगा वो सारे आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ क्लिक किए, देखिए एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी उन्नीस सौ निन्यानवे में यह कोर्स आपको मिल जाएगा और जो है लाइव रिकॉर्डेड सारा मिल जाएगा यहाँ पे। और इसको बाय now जैसे करते हैं, बाय now करने के बाद देखिए एक साल की वैलिडिटी है और एक साल में तो आपकी तैयारी, एग्जाम, रिजल्ट सब हो जाएगा। एक साल की वैलिडिटी आपको मिलेगा रेलवे महापैक पर। और यहाँ पर आपको चाहिए क्या, एक कूपन कोड मांगेगा। ये कूपन कोड मांगेगा, जैसे कूपन कोड आप डालते हैं, कूपन कोड डालने के बाद ये क्या होता है, डिस्काउंटेड हो जाता है। ये डिस्काउंटेड हो जाएगा। कैसे डिस्काउंट हो जाएगा भाई, तो यहां पर आप डालिए वाई एट जीरो टू, यहां पर आपको वाई आठ सौ दो डालना है, वाई एट जीरो टू, और अप्लाई जैसे करेंगे देख लीजिए, अप्लाई करते ही ये कितने में आ गया, ये अठारह सौ उनचालीस रुपये में, ये अठारह सौ उनचालीस रुपया में आ गया, अठारह सौ चालीस तीस रुपये में, जिसमें सारा कुछ आप कर पाएंगे। इन केस केवल आरपीएफ का करना है तो वो आठ सौ नौ सौ रुपया में ये कोर्स हो जाएगा आपके पास। ठीक है, अब जैसे इसमें क्या क्या आपको मिलने वाले हैं, इसको मिलने वाले क्या क्या है, ये सारा कुछ आप देख सकते हैं। जैसे कि ये भाई, भाई इसमें मिलने वाला क्या क्या है, live recorded doubt solving facility मिलेगा, काउंसलिंग भी मिलेगा, लाइव रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा, एक्सपीरियंस फैकल्टी से सारा कुछ। उसके बाद जो है ये सारे चीज़ें मिलने वाले हैं आपको। Railway group D, railway Mahapack, RPF, ALP, NTPC, technician, ये सारे चीज़ आपको मिल जाएंगे। बुक्स वगैरह भी मिलेंगे, बुक्स वगैरह आपको चाहिए तो बुक्स वगैरह भी यहाँ पे अवेलेबल है। आशुतोष त्रिपाठी सर आपके जीके जीएस का क्लास लेंगे, सुशांत सर आपके Science का क्लास लेंगे, पवन सर जो है स्टैटिक जीके का क्लास लेंगे। तो ये सारे हमारी पूरी टीम आपके साथ जो है काम करेगी। तो इसके लिए बस आपको क्या करना है, जो है आपको इनरोल होने के लिए क्या करना है, तो रेलवे महापैक में इनरोल होने के लिए आपको यहीं पे सीधी बात है कि भैया जैसे आप मान लिया आरपीएफ का केवल अगर फॉर्म फिलअप करना चाह रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ आरपीएफ का, तो सिर्फ आरपीएफ के लिए आप इसमें आ सकते हैं। परिवर्तन बैच है आपके पास, यह है परिवर्तन बैच। यह परिवर्तन बैच में आप सकते हैं सात सौ निन्यानवे रुपया सिर्फ आपको दिख रहा है। और इसमें जैसे बाय now करेंगे और यहाँ पर कूपन कोड अगर आप इनरोल करते हैं, कूपन कोड अगर डालते हैं दोस्तों, तो कूपन कोड कौन सा है, तो वाई आठ सौ दो, वाई Eight zero two Y eight zero two apply कीजिए। अप्लाई करने के बाद यह मात्र सात सौ पैंतीस रुपया में इतनी बड़ी टीम, है ना, इतनी बड़ी टीम मिलके आपको कांस्टेबल और एसआई दोनों की तैयारी करवा देंगे, कुछ अलग से नहीं करने का, ठीक है। दोनों की तैयारी आपका यहाँ पे हो जाएगा। और अगला वैलिडिटी जो है बारह महीने का रहेगा और बारह महीने बहुत होता है तैयारी करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, ठीक है।